चलिए आज हम बनाएंगे आलू के पराठा को टक्कर देने के लिए प्याज का पराठा, जो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है और जिसे बनाना बहुत आसान है। इसमें आलू को बॉईल करने का भी झंझट नहीं होता है और बहुत ही कम टाइम में हम इसे बना सकते हैं। तो इस ठंडे ठंडे मौसम में इसे ट्राई करना तो बनता है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो हमने यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से लंबे पीसेस में कट कर लिया है। आप चाहें तो हैंड चॉपर की मदद से इसे चॉप भी कर सकते हैं। और अब हम इसमें थोड़े से बेसिक सा मसाले मिलाएंगे। तो एक चम्मच हमने यहाँ पे हल्दी का पाउडर डाला है, एक चम्मच हमने यहाँ पे धनिया का पाउडर डाला है, उसी के साथ हमने यहाँ पे आधा चम्मच अजवाइन डाला है। अजवाइन ज़रूर डालिएगा, बहुत टेस्टी लगता है। हमने यहाँ पे तीखे वाले रेड चिली पाउडर डाला है। आप यहाँ पे हरी मिर्ची को भी छोटे-छोटे पीसेस में कट करके डाल सकते हैं। और यहाँ पे हमने जीरा का भुने हुए जीरे का पाउडर डाला है। उसी के साथ हमने यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला और अमचूर का पाउडर डाला है। तो अमचूर का पाउडर आप ज़रूर डालिएगा, बहुत टेस्टी लगता है। स्वाद अनुसार नमक डालकर हम इन सबको मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम यहाँ पे थोड़ी सी हरी धनिया डालकर इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं और ये हमारा स्टफिंग बनकर तैयार हो गया है। आप यहाँ पे जिंजर गार्लिक का पेस्ट भी ऐड करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे पराठा बनाने के लिए आटे में थोड़ा सा अजवाइन नमक डालकर मैंने इसे अच्छे से सॉफ्ट डो तैयार कर लिया था और इसे पाँच मिनट के लिए मैंने ढककर रेस्ट करने के लिए भी रख दिया था। तो चलिए अब हम पराठा बना लेते हैं। तो हमने यहाँ पे बनाए हुए स्टफिंग को ले लिया है और अब हम आटे से पेड़े काट लेते हैं और इसे हम आटे से डिप करके अब हाथों की मदद से हम इसे गोल फैला लेते हैं और बीच में जिस तरह हम आलू का पराठा बनाते हैं बस उसी तरह हमें इसे हाथों की मदद से फैला लेना है और बनाए हुए स्टफिंग को हम डाल देते हैं और इसे प्रेस करते हुए साइड साइड से हम इसे अच्छे से फोल्ड कर देंगे, बस इस तरह से। और अब हम इसके ऊपर आटा छिड़क कर इसे हम हल्का हल्के हाथों से हम इसे प्रेस करते हुए बेल लेंगे। तो हम यहाँ पे प्याज का पराठा बना रहे हैं, इसीलिए हमें बेलते वक्त हमारा प्याज थोड़ा सा बाहर निकलेगा, वो हल्का फटेगा, तो इससे हमारे पराठा ख़राब नहीं लगेंगे, बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो हमने यहाँ पे इसे बेल लिया है और एक तवे के ऊपर हम इसे डाल देते हैं और इसे हम पलट कर इसके दूसरे साइड हम यहाँ पे घी लगा देते हैं। आप इसकी जगह पे बटर, ऑयल कुछ भी लगा सकते हैं।
और इसे हम अच्छे से लगाने के बाद हम इसे पलट लेते हैं और इसकी दूसरे साइड भी हम यहाँ पे थोड़ा सा घी लगा देते हैं। और इसे हमें मीडियम फ्लेम पे अच्छे से क्रिस्पी होने तक पकाना है। और अगर आपको सॉफ्ट पराठे खाने हैं तो आप रिफाइंड ऑयल का यूज़ करें, उससे हमारे पराठे सॉफ्ट बनते हैं और क्रिस्पी खाने के लिए आपको घी का इस्तेमाल करना पड़ता है। और इसे हमें मीडियम फ्लेम पे अलट पलट करके दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। और ये हमारे पराठे अच्छे से पक गए थे तो मैं इसे निकाल लेती हूँ। इसी तरह से मैं बाकी के भी पराठे बनाकर तैयार कर लेते हैं। पराठे आप जब भी बनाएं तो इसे गैस के फ्लेम को हमें यहाँ मीडियम रखकर ही बनाना है, जिससे हमारे पराठे बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनते हैं। हाई फ्लेम पे क्या होगा कि हमारा पराठे का ऊपर का लेयर गोल्डन ब्राउन हो जाएगा और अंदर से वो कच्चा ही रहेगा और हम यहाँ प्याज का पराठा बना रहे हैं। मीडियम फ्लेम पे आप इसे बनाइएगा तो हमारे प्याज भी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं। और इसे भी मैंने अलट पलट करके अच्छे से पका लिया है और मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये हमारा गर्मा गर्म प्याज का पराठा बनकर तैयार है। तो आप इसे हरी चटनी, अचार के साथ, टमाटो सॉस के साथ या तो फिर आप गर्मा गर्म चाय के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। आप इसे बच्चों के टिफ़िन के लिए, घर आए मेहमानों के लिए या तो आप सुबह के नाश्ता में भी आप इसे बना सकते हैं। बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। तो मैं यहाँ पे आपको एक तोड़कर भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितने परफेक्ट तरीके से कितने सॉफ्ट बने हैं हमारे ये पराठे। और मैं यहाँ पे आपको फाड़ कर भी दिखाऊंगी कि अंदर से हमारा प्याज कितना सॉफ्ट हो गया है। तो ये देखिए प्याज भी हमारा सॉफ्ट हो गया है और बहुत अच्छे से हमारे पराठे पककर तैयार हुए हैं। आप इसे मनपसंद चटनी या अचार के साथ सर्व करें। तो आज मैं इसे हरी चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। I hope आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो। तो आप हमारे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द मिले। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।